Hello friends, welcome to my channel. तो दोस्तों 5 days banking का अपडेट सभी बैंकर्स लोगों को इंतज़ार है। तो मीडिया में बहुत सारा न्यूज़ है, तो मैं बता दूं कि yesterday night the discussion with IBA done तो हो गया है। मैंने एक वीडियो भी डाला था लास्ट डे में, and concluded by midnight and the cost sheet allocating the agreed quantum to various components was signed. अब अब कॉस्ट शीट जो है उसके बारे में मैं थोड़ा यहाँ पे बता दूं। कॉस्ट शीट होता है cost allocation, means per head expense कितना होगा। ये हो सकता है आपका special allowance, H R A, medical, officer का अलग होगा, क्लरिकल का अलग होगा, सब स्टाफ का अलग होगा। तो कॉस्ट शीटिंग बेसिकली कुछ नहीं है, पर हेड एक्सपेंसेस है, एक फंड एलोकेट किया जाता है और यूनियन डिसाइड करता है कि किस में कितना फंड वो एलोकेट करेंगे, स्पेशल अलाउंस में कितना करेंगे, एच आर ए में कितना करेंगे, मेडिकल में कितना करेंगे। आप देखिएगा ऑफिसर का जो मेडिकल एक्सपेंस, मेडिकल अलाउंस होता है ईयरली, वो ज़्यादा होता है, करीब करीब 10,000 होता है, और जो क्लरिकल का होता है वो 2,200 समथिंग होता है। तो कॉस्ट एलोकेट होगा based on that per head expense, that is the cost head allocating. तो कॉस्ट एलोकेटिंग ये है बात। अब एक्स ग्रेशिया का बात करेंगे तो ex gratia for pensioners has also be decided, और बहुत जल्द shortly IBA and ufbu will meet to complete the signing of the settlement. Regarding ex gratia भी उतना खास अपडेटेड नहीं हुआ है। अब आता है 5 days banking का। तो 5 days banking का बात करेंगे तो टॉप लीडर कंफर्म कर दिया है कि 5 days banking होगा। गवर्नमेंट ऑलरेडी एग्रीड हो गया है, पहले गवर्नमेंट एग्रीड नहीं था, गवर्नमेंट के पास डॉक्यूमेंट पड़ा था लेकिन गवर्नमेंट एग्री नहीं हुआ था। अभी जो न्यूज़ मिला है टॉप लीडर से कि कंफर्म कर चुका है कि 5 days banking होगा। ठीक है, joint note will be seen after few days. Thank you for watching the video.